रामू एक बहुत ही गरीब किसान था। उसके पास अपनी तो कोई ज़मीन नहीं थी, परंतु वो किसी के खेतों में काम किया करता था, जिससे कि उसे थोड़ी बहुत तनख्वाह मिल जाती थी और उनके घर का गुजारा चल जाता था। रामू के घर में उसकी बीवी शांति और दो छोटे छोटे बच्चे थे। शांति बहुत ही समझदार औरत थी। कम तनख्वाह होते हुए भी वो घर को बहुत अच्छे से चलाती थी और थोड़े बहुत पैसे बचाकर बच्चों को स्कूल भी भेजती थी। वो जानती थी कि पढ़ना कितना ज़रूरी है। यदि उसके बच्चे अनपढ़ रह गए तो वो भी जीवन भर किसी की गुलामी करते रहेंगे। बस उन लोगों की ज़िंदगी इसी तरह बीत रही थी। जो थोड़े बहुत पैसे मिलते थे, वे लोग उसी में ही खुश थे। रामू के दोनों बच्चों के स्कूल में काफ़ी दोस्त बन गए थे, इसलिए वो बच्चे अपने दोस्तों के घर भी आते जाते थे। एक दिन दोनों बच्चे अपने दोस्त के घर गए, जिसके पिताजी जमींदार थे। उनका घर काफ़ी बड़ा था और हर सुख सुविधा की चीज़ वहाँ पर थी। उस समय गर्मी का मौसम था और स्कूल में गर्मी की छुट्टियाँ चल रही थी। सोनू और मोनू जैसे ही अपने दोस्त के घर के अंदर घुसे तो वहाँ पर ठंडक महसूस हुई। उन्हें बहुत अच्छा लगा।
अरे वाह, इनके घर में तो कितनी ठंडक है। पर हमारे घर में तो इतनी गर्मी होती है, वहाँ बैठना भी मुश्किल होता है। अरे, ये अमीर लोग हैं, घर में एसी लगा हुआ है, इसीलिए ये घर ठंडा है।
अपने दोस्त के घर को देखकर दोनों बच्चे मन ही मन सोचने लगते हैं कि ये लोग कितने खुशनसीब हैं। इनके पास तो सब कुछ है। इतना सुंदर घर और गर्मी से बचने के लिए एसी। दोनों बच्चे अपने दोस्त के घर से वापस आते हैं और आकर अपनी माँ से बताते हैं कि वहाँ पर उन्हें कितना अच्छा लगा।
माँ, उनका घर तो बहुत ही सुंदर है। आपको पता है, हमारे घर में तो इतनी गर्मी होती है, परंतु उनके घर में इतनी ठंड थी, हमारा तो मन ही नहीं कर रहा था वापस आने का। माँ, क्या हम भी घर में एसी नहीं लगवा सकते? हमें कितनी सड़ी गर्मी में यहाँ रहना पड़ता है।
अरे बेटा, ऐसा नहीं कहते। वो लोग अमीर लोग हैं। तुम्हारे पिताजी एक गरीब किसान हैं। हम लोग सब चीज़ें नहीं ले सकते हैं और दूसरों की चीज़ देखकर ऐसे लालच नहीं करना चाहिए। हमारे पास जो है, हमें उसी में खुश रहना चाहिए। तुम लोग ऐसी बातें मत सोचा करो। पर दोनों बच्चों के मन से एसी की ठंडी हवा निकल ही नहीं रही थी। वो तो सोचने लगे कि अब काश हमारे पास भी ऐसा एसी हो। पर गरीब रामू एसी कहाँ से लाता? आए दिन दोनों बच्चे अपने माँ बाप का सिर खाने लगे कि हमें भी एसी चाहिए।
माँ, क्या हम भी घर में एसी नहीं लगवा सकते? हमें कितनी सड़ी गर्मी में यहाँ रहना पड़ता है।
रामू अपनी बीवी से कहता है,
देखो शांति, हम लोग तो बड़े हैं, हम समझते हैं कि हम ये सब चीज़ें नहीं ले सकते, परंतु ये तो छोटे छोटे बच्चे हैं। दूसरों के पास अच्छी चीज़ें देखकर इनके मन में लालच आना तो स्वाभाविक है। मैं चाहता तो हूँ कि इनकी सब इच्छा पूरी हो, परंतु ये मेरे बस की बात नहीं है। मैं मजबूर हूँ।
अरे, आप बिल्कुल चिंता न करें, ये तो बच्चे हैं, दो चार दिन में जिद करके भूल जाएँगे। आप क्यों इतना सोच रहे हैं? और यदि भगवान ने कभी चाहा तो हमारे पास भी सब कुछ अच्छा होगा। बस आप ज़्यादा सोचे नहीं। शांति इस तरह से अपने पति व बच्चों को समझा दिया करती थी। रामू जिसके खेत में काम किया करता था, वो काफ़ी पैसे वाला आदमी था, परंतु बहुत ही कंजूस और किसी की भी मदद ना करने वाला। उसके घर में उसके अलावा और कोई नहीं रहता था। उसकी शादी नहीं हुई थी, इसलिए वो अकेला ही लाखों रुपए का मालिक था, परंतु फिर भी कभी किसी की मदद नहीं करता था। इतना पैसा होने के बावजूद भी वो बहुत कंजूस था। एक बार रामू उससे कुछ पैसे उधार मांगने गया तो उसने साफ़ इनकार कर दिया।
देखो भाई, जो काम करते हो उसी के पैसे लिया करो। उधार मांगकर मुझे परेशान मत करो।
इसी तरह दिन बीत रहे थे। एक दिन रामू और उसकी बीवी शांति बाज़ार से कुछ सामान लेकर घर वापस आ रहे थे। तभी उन्होंने देखा कि सामने एक व्यक्ति गाड़ी से टकराकर सड़क पर गिर गया है और उसके पैर से बहुत खून निकल रहा है। लोग उसके आसपास भीड़ जमा किए हुए थे, परंतु कोई उसकी मदद नहीं कर रहा था। रामू ने जैसे ही आगे जाकर देखा तो वो ये देखकर हैरान हो गया कि ये तो उसके मालिक है।
अरे अरे ये तो मेरे मालिक हैं। लगता है इनका किसी गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ है। कितना खून निकल रहा है। यदि हम इन्हें जल्दी से अस्पताल नहीं ले गए तो इनका बचना मुश्किल है।
शांति भी बहुत अच्छे स्वभाव की औरत थी। उन दोनों ने मिलकर जल्दी से एक ऑटो रिक्शा किया और मालिक को उसमें लिटाकर जल्दी से अस्पताल ले गए। अस्पताल में डॉक्टर ने उनका चेकअप किया और रामू से कहा,
इनका काफ़ी खून बह गया है। इन्हें जल्दी ही खून चढ़ाना होगा। यदि आप में से कोई खून दान करेगा तो इनकी जान बचाई जा सकेगी। जी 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 डॉक्टर साहब, मैं खून देने के लिए तैयार हूँ। आप जितना चाहे खून ले लें, परंतु मेरे मालिक की जान बचा लें।
डॉक्टर उसको अंदर ले जाते हैं और रामू अपने मालिक के लिए दो बोतल खून दान दे देता है। तुरंत मालिक को खून चढ़ाया जाता है और कुछ ही घंटे में उन्हें होश आ जाता है। रामू शांति से कहता है,
देखो शांति, मालिक का इस दुनिया में कोई नहीं है, इसलिए मुझे नहीं पता कि हमें किसे बताना चाहिए। अब हमारा फ़र्ज़ बनता है कि जब तक ये ठीक नहीं हो जाते, हम इनका ध्यान रखें। अब तो तुम घर से कुछ खाना बनाकर इनके लिए ले आओ, मैं यहीं रुका हूँ।
शांति जल्दी से घर जाती है और घर में जो कुछ थोड़ा बहुत था बनाकर दोनों के लिए खाना अस्पताल ले आती है।
मालिक को भी होश आ गया था। डॉक्टर उन्हें बताते हैं कि किस तरह रामू ने अपना खून देकर उनकी जान बचाई है, वरना जिस हालत में उन्हें अस्पताल लाया गया था, उनका बच पाना बहुत मुश्किल था। मालिक ये सब सुनकर बहुत शर्मिंदा होते हैं कि उन्होंने रामू के साथ कितना बुरा व्यवहार किया, पर फिर भी उसने अपनी जान की परवाह ना करते हुए की जान बचाई। अगले दिन डॉक्टर उन्हें छुट्टी दे देता है और वे रामू से माफ़ी मांगते हैं।
रामू, यदि मैं चाहूँ भी तो तुम्हारा एहसान ज़िंदगी भर नहीं उतार सकता। मेरा तो इस दुनिया में कोई नहीं है, परंतु तुम मेरे अपनों से भी बढ़कर निकले। कोई अपना भी शायद ऐसे समय पर मेरी मदद ना करता। मेरे पास इतनी बड़ी हवेली है, इतना पैसा है। मैं चाहता हूँ कि तुम लोग मेरे साथ मेरे घर पर रहो। तुम्हारे वहाँ रहने से मुझे भी लगेगा कि मेरे अपने लोग हैं मेरे पास। और तुम कितने ईमानदार भी तो हो। आज से मेरा कारोबार और गोदाम सब तुम देखना। इससे तुम्हें भी अच्छी खासी कमाई होगी और तुम्हारे बच्चों का भविष्य भी बन जाएगा।
मालिक उन्हें कहता है कि वो आज से ही अपने परिवार और बच्चों को लेकर उनके साथ हवेली पर चले। शांति और रामू मालिक की ये बात सुनकर उनका शुक्रिया अदा करते हैं और अपने भगवान का भी शुक्रिया अदा करते हैं कि आखिर भगवान ने उनके सब कष्ट दूर कर ही दिए। बच्चे जैसे ही हवेली में घुसते हैं, वहाँ की ठंडी हवा महसूस करके और वहाँ लगे एसी को देखकर उनकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता। वो दोनों बच्चे खुशी के मारे नाचने लगते हैं।
अरे वाह, माँ पिताजी, देखा हमारे पास भी एसी आ गया। अब हम भी बहुत शान और मज़े से रहेंगे।
बच्चों की खुशी देखकर रामू और शांति बहुत खुश होते हैं। वे अपने लिए तो ना सही, पर बच्चों के लिए सब चाहते थे। बच्चों ने जब से एसी की जिद लगाई थी, तभी से रामू और शांति चाहते थे कि भगवान उनके बच्चों को भी अच्छी ज़िंदगी और सुख सुविधा की सब चीज़ें दें। भगवान ने आखिर उनकी सुन ली थी। अब वो लोग हवेली में बहुत शान से रहते थे और अब एक गरीब किसान के पास भी एसी था। इसके बाद से वो लोग बस खुशी खुशी रहने लगे। अब उनकी ज़िंदगी में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। नामदेव एक गरीब मछुआरा था। अब उसकी उम्र हो चुकी थी। बच्चे भी अपने अपने परिवार के साथ अलग रहने लगे थे। नामदेव का शरीर कमज़ोर हो चला था, इसलिए वो अब मछलियाँ पकड़ने बीच समुद्र में नहीं जा पाता था। वो समुद्र के किनारे पर ही मछलियाँ पकड़ने के लिए चला जाता था। एक रोज
मंगला, मैं जरा समुद्र किनारे होकर आता हूँ। शायद कुछ मछलियाँ मिल जाएँ तो बेचकर पैसे आ जाएँगे।
तुम भी कहाँ तक मेहनत करोगे जी? अब तुम्हारी भी तो उम्र हो चली है। आज बच्चों का सहारा होता तो हम भी आराम की दो वक्त की रोटी खा रहे होते।
मंगला बेटों का नाम मेरे सामने ना ही ले तो अच्छा है। उन दोनों ने आज तक हमारी कोई खबर नहीं ली है। पिछले दो साल से एक बार भी मिलने नहीं आए दोनों। चल मैं आता हूँ थोड़ी देर में।
नामदेव का नसीब खराब था और जब एक गरीब का नसीब खराब हो तो सब कुछ गलत ही होता है। नामदेव अभी समुद्र के किनारे पहुँचा ही था कि अचानक।
अरे नामदेव, क्या हुआ? लगता है बेहोश हो गया। भाइयों, उठाओ इसे और इसकी झोपड़ी तक ले चलो।
क्या हुआ इन्हें? क्या हुआ भैया इनको?
पता नहीं समुद्र के किनारे मछलियाँ पकड़ते हुए अचानक बेहोश होकर गिर गया। नामदेव को शायद होश आ रहा है। पता नहीं सर्वेश भैया, अचानक आँखों के आगे अंधेरा आया और मैं गिर पड़ा। उसके बाद मुझे कुछ याद नहीं।
सुनो जी, तुम आराम करो और अभी कुछ दिन समुद्र किनारे जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। भगवान का लाख लाख शुक्र है कि कुछ नहीं हुआ, तुम ठीक हो।
पर मंगला, अगर मैं समुद्र किनारे मछलियाँ पकड़ने नहीं गया तो हमारा गुजारा कैसे होगा?
तुम चिंता मत करो, जब तक तुम ठीक नहीं हो जाते तब तक मैं समुद्र किनारे मछलियाँ पकड़ने जाऊँगी।
पर मंगला, अब तो तुम्हारी भी उम्र हो चली है, कैसे जाओगी?
सुनो जी, उम्र भले ही कितनी हो जाए पर इंसान की हिम्मत कभी नहीं बदलती। इंसान का विश्वास वैसे का वैसा ही रहता है जैसा उसने सोचा होता है। एक बार कोशिश कर लेने में क्या जाता है? मैं कल सुबह ही मछलियाँ पकड़ने समुद्र किनारे जाऊँगी और तुम कुछ दिन आराम करो। मंगला टोकरा और मछली पकड़ने का जाल लेकर समुद्र किनारे निकल पड़ती है। मंगला पूरा दिन जाल लेकर समुद्र किनारे बैठी रहती है, पर उसके जाल में एक भी मछली नहीं फंसती। तभी लाखन नाम का एक मछुआरा वहाँ आता है।
अरे मंगला ताई, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लो, तुम्हारे जाल में मछली नहीं फंसने वाली। ये हम जैसे सालों से मछली पकड़ने वाले मछुआरों का ही काम है, तुम्हारे बस की नहीं है। ताई, घर वापस चली जाओ और जाकर रोटी बनाओ।
मंगला निराश होकर घर वापस लौट आती है। नामदेव उसे कहता है,
निराश क्यों होती हो मंगला? कोई बात नहीं। आज कई वर्षों बाद तुमने मछली पकड़ने का काम किया है। कल दोबारा कोशिश करना। मुझे पता है तुम इस काम में ज़रूर सफल होगी।
तुम सही कह रहे हो, मैंने हिम्मत नहीं हारी, मैं कल एक बार फिर कोशिश करूँगी। अगले दिन मंगला दोबारा मछली पकड़ने के लिए समुद्र किनारे जाती है। लाखन उसे कहता है,
मंगला ताई दोबारा फिर क्यों आ गई? तुम्हें पता है तुम्हारी अब उम्र नहीं रही, तुम थक जाओगी, पर पूरा दिन मछली तुम्हारे जाल में नहीं आएगी। अरे मैं किसी मछली को छोड़ूँगा, तभी तो तुम्हारे जाल में फंसेगी ना।
लाखन, तुम मेरे बेटे की उम्र के हो, इसीलिए तुम्हें भी नसीहत दे रही हूँ। कभी भी किसी गरीब का मज़ाक मत उड़ाना, किसी का नसीब बदलते देर नहीं लगती। तुम भी भगवान की बनाई इसी दुनिया में रहते हो और मैं भी। भगवान किसका नसीब कब बदल दें, ये वही जानते हैं। मंगला की बात सुनकर लाखन चुप हो जाता है और अपना काम करने लगता है। मंगला इसी कोशिश में थी कि कुछ मछलियाँ जाल में फंस जाएँगी। बेचारी भूखी प्यासी समुद्र के किनारे जाल डालकर बैठी रही। शाम हो चुकी थी, सब मछुआरे अपने घर जा रहे थे। मंगला निराश होकर लौटने लगती है तभी। <laughs> लगता है कोई मछली फंसी, जाल में हरकत हुई है, देखो तो। अरे हाँ, ये तो सचमुच एक बड़ी मछली फंसी है, जल्दी से इसे बाहर निकालती हूँ। मंगला जाल में एक बड़ी मछली को देखकर बड़ी खुश होती है और उसे जाल से बाहर निकालने लगती है तभी। मुझे छोड़ दो, मेरे छोटे बच्चे मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे। अगर मैं उनके पास समय पर नहीं गई तो वो भूखे मर जाएँगे। मैं उनके लिए खाना लेने निकली थी, मुझे लगा रात हो चुकी है, सभी मछुआरे अपने घर जा चुके होंगे, इसलिए मैं समुद्र के किनारे पर भोजन तलाशने आ गई थी। मुझे नहीं पता था कि तुम यहाँ पर अभी भी रुकी हुई हो। तुम्हारी बहुत कृपा होगी, तुम मुझे अगर छोड़ दोगी तो। अगर मैंने तुम्हें छोड़ दिया तो हमें आज फिर भूखा सोना पड़ेगा। पिछले तीन दिन से मैं समुद्र किनारे पर आती हूँ, पर खाली हाथ ही लौट जाती हूँ। आज बहुत दिनों के बाद तुम मेरी पकड़ में आई हो, पर मैं तुम्हारे साथ भी तो इतनी निर्दयता नहीं कर सकती। मैं तुम्हारे बच्चों की खातिर तुम्हें आज़ाद करती हूँ।
तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, तुमने मुझे छोड़ दिया, अब मैं अपने बच्चों के पास जा सकती हूँ। मंगला, तुम बहुत ही दयालु हो, तुम्हारा मन बहुत ही कोमल है। तुमने मुझे छोड़ दिया, मैं भी तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ। ये लो मंगला, ये एक जादुई जाल है। तुम इसे जब भी समुद्र में फेंकोगी तो ढेरों मछलियाँ इस जाल में अपने आप फंस जाया करेंगी। तुम आराम से अपने पति के साथ जीवन यापन करो। मछली मंगला को एक जादुई जाल दे देती है। मंगला वो जाल लेकर घर आ जाती है और सारी बात नामदेव को बताती है।
मंगला, तुमने उस मछली के कहने पर उसे छोड़ दिया। पता नहीं ये जाल जादुई है भी या नहीं।
सुनो जी, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ये जाल जादुई है या नहीं, पर किसी माँ को अपने बच्चों से जुदा करना वो भी तो सही नहीं था ना। मंगला अगले दिन वो जादुई जाल लेकर समुद्र किनारे जाती है और भगवान का नाम लेकर वो जाल को समुद्र में फेंकती है।
अरे मंगला ताई, तुम पिछले एक हफ़्ते से जाल को समुद्र में फेंक रही हो, पर तुम्हें पता है तुम्हारे हाथ कुछ नहीं आने वाला। अरे ये क्या, मंगला ताई के जाल में इतनी ढेरों मछलियाँ, ये कैसे हो सकता है? इतनी मछलियाँ तो आज तक मेरे जाल में कभी नहीं फंसी। और मंगला ताई ने एक बार ही जाल फेंका और उसी में ढेरों मछलियाँ आ गई।
इसका मतलब वो मछली सच कह रही थी, उसने मुझे ये जादुई जाल दिया था। भगवान आपका लाख लाख शुक्र है, आज मेरी बहुत कमाई हो जाएगी और आज हम पेट भर भोजन कर सकते हैं। मंगला सारी मछलियों को टोकरी में भरकर बाज़ार ले जाती है और उस दिन उसकी बहुत कमाई होती है। वो खुशी खुशी घर आती है और नामदेव को सारी बात बताती है।
मंगला, आज मैं बहुत खुश हूँ। तुम्हारे नसीब से आज हमें भरपेट भोजन खाने को मिल रहा है।
तभी लाखन चोरी चोरी नामदेव और मंगला की सारी बातें सुन लेता है और रात में जब नामदेव और मंगला सो रहे होते हैं, वह जादुई जाल को बदल देता है और उसकी जगह मामूली जाल रख देता है।
अब देखता हूँ मंगला ताई कैसे जादुई जाल से मछलियाँ पकड़ती है। अब ये जादुई जाल मेरा है और समुद्र की सारी मछलियाँ भी मेरी ही होंगी।
अगले दिन मंगला जब जाल को लेकर समुद्र किनारे पहुँचती है तो दोबारा उसके जाल में मछलियाँ नहीं फंसती। ये देखकर लाखन हंसने लगता है और वो जादुई जाल को समुद्र में फेंकता है।
लगता है जादुई जाल ने अपना काम कर दिया। मेरे जाल में बड़ी मछली फंसी है। अरे ये तो बड़ी शार्क है। ये तो मुझे काट रही है। अब मैं कैसे बचूं? कोई मुझे बचाओ! ये शार्क मुझे काट रही है। ये जाल मेरे हाथ से छूट क्यों नहीं रहा है? ये जाल तो मेरे हाथ में उलझता ही जा रहा है। मछली मुझ पर हमला कर रही है। मंगला ताई, ये तुम्हारा ही जादुई जाल है। मैंने कल रात चोरी से बदल दिया था। मुझसे गलती हो गई। मंगला ताई, बचाओ मुझे।
मंगला लाखन के हाथ में उलझा जाल जैसे ही हटाती है, शार्क मछली वापस पानी में चली जाती है।
मंगला ताई, ये लो तुम्हारा जादुई जाल। ये तुम्हारे ही नसीब का है। मैंने बेईमानी करके इसे तुमसे छीनने की कोशिश की, पर आज मुझे इसका सबक मिल गया है। चोरी करने की वजह से आज मेरी जान भी जा सकती थी। मुझे माफ़ करना मंगला ताई। आज के बाद मैं किसी का भी मज़ाक नहीं उड़ाऊँगा और ना ही कभी किसी की चीज़ पर कब्जा करने की सोचूँगा।
कोई बात नहीं लाखन, सुबह का भूला यदि शाम को घर वापस लौट आए तो उसे भूला नहीं कहते। तुम्हें अपनी गलती का एहसास हुआ, इस बात की मुझे खुशी है। धीरे धीरे नामदेव और मंगला बहुत पैसे वाले बन जाते हैं। ये बात जब उनके बेटों को पता चलती है तो वो उन्हें अपने साथ ले जाने के लिए आते हैं, पर मंगला और नामदेव उनके साथ जाने के लिए मना कर देते हैं और दोनों पति पत्नी एक दूसरे के साथ खुशी खुशी अपना जीवन गुजारने लगते हैं।
Please subscribe this channel.